साथियों नमस्कार। साइंस एंड टेक्नोलॉजी की आज की क्लास में हम उन टॉपिक्स को देखने वाले हैं जो वनस्पति शास्त्र या बोटनी से संबंधित हैं, लेकिन दिन प्रतिदिन के जीवन में हमें उनके उदाहरण देखने को मिलते हैं। चूँकि हमारा जो सिलेबस है RAS प्री 2023 का जो सिलेबस है उसमें एक बिंदु लिखा हुआ है दैनिक जीवन में विज्ञान, और बोटनी भी या वनस्पति शास्त्र भी विज्ञान के अंतर्गत ही एक विषय है। इसलिए दिन प्रतिदिन से संबंधित जो वनस्पति शास्त्र है या बोटनी है उसका हमें ज्ञान होना चाहिए। तो आइए देखते हैं कि आज की क्लास में किन-किन बिंदुओं पर हम चर्चा करेंगे जो हमारे दिन प्रतिदिन के जीवन से संबंधित है। सबसे पहले हम बात करेंगे पौधे के विभिन्न भाग, जड़, तने और पत्तियों के बारे में, और देखेंगे कि किस प्रकार से पौधे के जो भाग होते हैं जड़, तना, पत्ती, उनको हम हमारे दैनिक जीवन में उपयोग में लेते हैं। उसके बाद पौधों के द्वारा की जाने वाली एक विशेष प्रकार की क्रिया जिससे संपूर्ण प्राणी जगत को भोजन प्राप्त होता है, जिसे प्रकाश संश्लेषण कहा जाता है, उसके बारे में हम बात करेंगे। और साथ ही साथ पौधों में श्वसन की जो क्रियाविधि है, पादपों में जो श्वसन की क्रियाविधि है, उसको भी हम देखने वाले हैं। तो आइए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं जड़, तना और पत्ती के साथ में। पहले बात करेंगे हम जड़ या मूल के बारे में। मूल या जड़ के बारे में यदि हम बात करें, रूट के बारे में हम बात करें, तो रूट या जड़ का नाम जैसे ही मैं लेता हूं तो आपके दिमाग में जो छवि उभरती है, जो इमेज आती है, वो ये होती है कि पौधे का वो भाग जो जमीन में गड़ा हुआ होता है, जमीन के नीचे हमें दिखाई देता है या आंखों से दिखाई नहीं देता, खोदने पे हमें दिखाई देता है, वो क्या कहलाता है? जड़ कहलाता है। लेकिन इसके अतिरिक्त भी कुछ विशेष प्रकार की जड़ें पादपों में हमें देखने को मिलती हैं, पेड़ों में हमें देखने को मिलती है, और उन्हीं से परीक्षा में प्रश्न पूछने की संभावना अधिक होती है। तो आइए देखते हैं किस प्रकार की जड़ें जो धरती के नीचे दिखाई देने के अलावा भी हमें पौधे में देखने को मिलती हैं। कुछ प्रकार की जो पादप की जड़ें होती हैं, पौधों की जड़ें होती हैं, वो पौधे को अपने सहारे पर रखने के अलावा, अर्थात उसको खड़ा रखने के अलावा, जड़ का प्रमुख कार्य क्या है? पौधे को जमीन में स्थिर रखना। उसके अतिरिक्त साथ ही साथ जो खनिज और पानी है उसका क्या करका अवशोषण करके पौधे को पहुंचाना, पौधे के सभी भागों को पहुंचाना, ये जड़ का काम है। लेकिन इसके अतिरिक्त भी कुछ प्रकार की जड़ें कुछ पौधों में क्या करती हैं, भोजन संग्रहण का कार्य करती हैं, भोज्य पदार्थ का, स्टार्च का क्या कर लेती हैं, संग्रहण कर लेती हैं कुछ प्रकार की जड़ें। और उनका उदाहरण है मूली, गाजर, चकुंदर, सलजम और शकरकंद जो हम खाते हैं, वो सभी के सभी क्या हैं, वो सभी के सभी मूल के वो रूपांतरण हैं जिनमें क्या होता है, भोज्य पदार्थ एकत्रित रहता है, इसीलिए हम उनको खाते हैं। इसी प्रकार से कुछ पादपों की जड़ें हमें भूमि के अंदर घुसी हुई ना रह के, भूमि के अंदर ना दिखाई देकर बाहर की तरफ दिखाई देती हैं। उस प्रकार की जो रूट होती हैं या मूल होती हैं, जड़ होती हैं, उनको एक तो प्रोप रूट बोला जाता है जो हमें बरगद में देखने को मिलती हैं, और एक बोला जाता है अवस्तंभ मूल। प्रोप रूट और अवस्तंभ मूल दोनों का ही आइए हम उदाहरण देखते हैं इमेज के माध्यम से। देखिए प्रोप रूट, इस प्रकार की जो रूट होती है प्रोप रूट, हम देखते हैं बरगद का जो पेड़ होता है, बरगद के पेड़ में जो टहनियां होती हैं, जो उनका तना होता है, उससे कुछ शाखाएं लटक कर नीचे जमीन में संपर्कित हो जाती हैं। इस प्रकार की जो जड़ें हैं इनको ही क्या बोला जाता है, प्रोप रूप, प्रॉप रूट बोला जाता है। पौधे को सहारा देने का ये क्या करती हैं, कार्य करती हैं। खनिज लवण का अवशोषण तो मूल प्रकार की जड़ें करती हैं, लेकिन ये जड़ें केवल पौधे को सहारा देने का कार्य करती हैं। इसी प्रकार गन्ने में आपको इस प्रकार की कुछ जड़ें दिखाई देती हैं गन्ने के पादप में, जो आपको भूमि से बाहर दिखाई देंगी और इस प्रकार से केवल ये गन्ने के पेड़ को सहारा प्रदान करती हैं। इस प्रकार की जो जड़ें हैं इनको अवस्तंभ मूल बोला जाता है, अवस्तंभ रूट या अवस्तंभ जड़ें बोला जाता है। तो ये थी जड़ों के कुछ प्रकार के रूपांतरण जो पौधे को सहारा देने, खड़ा रखने और जो पानी और खनिज के अवशोषण के अतिरिक्त अन्य कार्य भी करती हैं। इसी प्रकार तने के भी बहुत सारे रूप हमें देखने को मिलते हैं। सामान्यतः यदि तने की मैं बात करूं तो आपके दिमाग में, आपके ब्रेन में जो इमेज आती है वो इस प्रकार की कि पौधे को सीधा खड़ा रखने में जो बाहर का भूरे रंग का काष्ठीय भाग हमें दिखाई देता है, वुडी जो पार्ट हमें दिखाई देता है, वो क्या होता है, तना होता है। लेकिन इस बड़े मजबूत काष्ठीय पार्ट के अलावा भी तनों के कुछ अलग प्रकार के रूपांतरण भी हमें दिन प्रतिदिन के जीवन में देखने को मिलते हैं। जैसे कुछ तने जो होते हैं, कुछ पादपों के तने भोजन के संग्रह का कार्य करते हैं और भोजन के संग्रह के आधार पर इन तनों को अलग-अलग प्रकारों में बांटा जाता है। जैसे कंद, जिसमें हम रख सकते हैं आलू को, जमीन के नीचे पाया जाता है। सामान्यतः हम तने को जमीन के ऊपर देखते हैं, लेकिन ये कंद जमीन के नीचे पाए जाएंगे। इसी प्रकार घनकंद, जिसमें केसर और जमीकंद आते हैं। इसी प्रकार सल्क कंद, जिसमें प्याज और लहसुन आते हैं। इसी प्रकार प्रकंद, जिन्हें राइजोम भी बोलते हैं, इसमें हल्दी और अदरक आते हैं। ये सभी इस प्रकार के तने होते हैं। इन सभी को हम देखते हैं कि ये क्या होते हैं, धरती के नीचे होते हैं कुछ और धरती के ऊपर होते हैं। सामान्यतः ये धरती के नीचे पाए जाते हैं और भोजन के संग्रह का काम करते हैं। इनको क्या कह दिया जाता है, भोजन संग्रह के लिए रूपांतरित तने कहा जाता है। इसी प्रकार कुछ अन्य प्रकार के भूमिगत तने भी हम देखते हैं। सामान्यतः जो तने होते हैं वो क्या होते हैं, हमें धरती पर दिखाई देते हैं, धरती से ऊपर, धरती की सतह से ऊपर दिखाई देते हैं। लेकिन कुछ तने भूमिगत भी होते हैं और ये जो तने होते हैं, ये जो, जो पेड़ होता है, पादप होता है, उससे पार्श्व शाखा के रूप में निकलते हैं। पार्श्व शाखा के रूप में ये क्या करेंगे, निकलेंगे और पार्श्व शाखा के रूप में निकलकर ये क्या हो जाते हैं, भूमि के अंदर प्रवेश कर जाते हैं। तो ये पहले तो कुछ समय तक वायवीय वृद्धि करते हैं, अर्थात पार्श्व शाखाओं के रूप में इस प्रकार ये निकलेंगे। इस प्रकार से आप देखेंगे पार्श्व शाखा के रूप में ये निकलकर, पार्श्व शाखा के रूप में निकलकर, जैसे आप पुदीने में देखते हैं, पुदीने का जो पेड़ होता है उसमें पार्श्व शाखा के रूप में ये निकलकर और फिर धरती से संपर्कित हो जाते हैं और नीचे, धरती से नीचे की तरफ चले जाते हैं। यानी पहले वायवीय वृद्धि करते हैं ऊपर की ओर, फिर नीचे की तरफ धरती से संपर्कित हो जाते हैं। पुदीना में, चमेली में, घास में और स्ट्रॉबेरी में इस प्रकार के तने हमें देखने को मिलते हैं। इसी प्रकार प्रतान प्रकार के कुछ तने होते हैं। आप जो बेल देखते हैं, जो लता देखते हैं, उन लताओं में आप देखते हैं इस प्रकार की एक स्ट्रक्चर आपको दिखाई देती है। इस प्रकार की जो स्ट्रक्चर दिखाई देती है उनको क्या कहते हैं, प्रतान कहते हैं, ठीक है। और ये मुख्यतः बेल में कांटों के रूप में हमें दिखाई देती है और घिया, खीरा, तरबूज और अंगूर की जो बेलें होती हैं उस उनमें ये प्रतान आपको तने के रूप में आपको प्रतान दिखाई देते हैं, जो क्या करते हैं, किसी चीज से लिपट कर बेल में आगे वृद्धि करने का कार्य, उसको आगे बढ़ाने का कार्य करते हैं। अगले तने के रूपांतरण है कांटों के रूप में। कुछ तने हमें कांटों के रूप में दिखाई देते हैं, जैसे इस प्रकार से एक फूल की बेल आप देखते हैं कई जगह, उसमें ये जो कांटे उगे रहते हैं ये कुछ और नहीं अपितु तने का ही एक क्या है, रूपांतरण है। चपटे तने भी हमें कुछ मरुस्थलीय क्षेत्रों में दिखाई देते हैं, जैसे यहाँ आप इमेज में देख पा रहे हैं यूफोरबिया, ठीक है, कैक्टस और नागफनी के जो पौधे होते हैं उनमें चपटे इस प्रकार के तने हमें दिखाई देते हैं। ये एक्चुअल में इसकी पत्ती नहीं है अपितु इसका क्या है, तना है। आप हरे रंग का सम, हरे रंग की चीज देखकर क्या अंदाजा लगाते हैं कि ये क्या है, पत्ती है, लेकिन ये यूफोरबिया, कैक्टस और नागफनी का तना है, ना कि पत्ती। और इसमें चूंकि ये हरे रंग का है इसलिए इसमें क्लोरोफिल भी उपस्थित होता है। क्लोरोफिल का पादपों में क्या कार्य है इसको भी हम आगे क्लास में समझने वाले हैं, लेकिन अभी के लिए आपको ध्यान रखना है ये यूफोरबिया, कैक्टस और नागफनी का हरा रंग का जो आप, भाग आपको दिखाई देता है ये वास्तव में पत्ती नहीं है अपितु तना है। इसी प्रकार पत्ती के भी कुछ रूपांतरण हमें दिखाई देते हैं। जैसे हमने तने के रूपांतरण के रूप में प्रतान को देखा था, उसी प्रकार से पत्ती के रूपांतरण के रूप में भी हमें प्रतान दिखाई देता है, जो मुख्य रूप से बेलों या लताओं में हमें देखने को मिलता है। और ये बेल या लता को ऊपर चढ़ने में क्या करता है, सहायता करता है। जैसे मटर के पेड़ में इस प्रकार के प्रतान हमें दिखाई देते हैं जो बेल या लता को ऊपर चढ़ने में सहायता करते हैं। इसी प्रकार से कुछ पत्तियां कांटों के रूप में क्या हो जाती हैं, परिवर्तित हो जाती हैं और पौधे की रक्षा करने का कार्य करती हैं। जैसे हमने देखा था कैक्टस, कैक्टस के जो हरा भाग हमें दिखाई देता है उस पर कुछ कांटे उगे हुए रहते हैं, तो जो हरे रंग का भाग था वो कैक्टस का वो तो क्या था, तना, जबकि उसके ऊपर जो कांटे उगे रहते हैं वो क्या होता है, वो कांटा पत्ती का क्या होता है, रूपांतरण होता है। इसी प्रकार कुछ पत्तियां भोजन संचय के लिए क्या हो जाती हैं, परिवर्तित हो जाती हैं, रूपांतरित हो जाती हैं। जैसे हम देखते हैं लहसुन और प्याज की जो पत्तियां होती हैं वो पत्तियों का एक रूपांतरण होता है, लेकिन उनमें भोजन क्या होता है, संग्रहित होता है। कुछ पत्तियां अपनी विशेष आवश्यकता के कारण एक अलग ही आकृति धारण कर लेती हैं। जैसे कीटाहारी जो पादप होते हैं, ये कीटाहारी पादप अपना भोजन कीटों से प्राप्त करते हैं, इसलिए कीटों को पकड़ने के लिए ये एक थैलीनुमा संरचना में परिवर्तित हो जाती हैं, घड़े के आकार में परिवर्तित हो जाती हैं। इसीलिए इस पद को कई बार घटपर्णी पादप दिखाई कहा जाता है। और घटपर्णी और वीनस फ्लाई ट्रैप नाम के ये जो कीटाहारी पादप हैं उनमें पत्ती घड़े के रूप में या एक थैलीनुमा संरचना के रूप में रूपांतरित हुई हमें दिखाई देती है। अब बात करते हैं जड़ तनी पत्तक, जड़ तना और पत्तियों के बारे में हमने बात की। इसके अतिरिक्त हम हमारे दिन प्रतिदिन के जीवन में फलों का काफी उपयोग करते हैं। सभी लोग जो हैं वो फल का सेवन करते हैं, फल को खाते हैं। अब फलों की यदि हम बात करें तो फलों का जो निर्माण होता है वो पादपों में निषेचन की प्रक्रिया के द्वारा होता है। जैसा हमने देखा कि हमारे, हमारी जो संतति आगे बढ़ती है या लड़का या लड़की जो भी होती है वो निषेचन का, मानव में निषेचन का परिणाम होता है। उसी प्रकार फल जो होते हैं वो पादपों के निषेचन का परिणाम होते हैं। और लैंगिक निषेचन जब होता है पादपों में, उस लैंगिक निषेचन के फलस्वरूप पादपों में क्या बनता है, फर्टिलाइजेशन के फलस्वरूप क्या बनते हैं, फल या फ्रूट बनते हैं। तो फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन के फलस्वरूप या सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के फलस्वरूप पादपों में क्या बनते हैं, फल बनते हैं। अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है उसके लिए पादपों में भी सेक्सुअल ऑर्गन होते हैं और पादपों के जो सेक्सुअल ऑर्गन होते हैं वो क्या होते हैं, फूल होते हैं। क्या होते हैं, फ्लावर होते हैं। और फ्लावर में दो पार्ट होते हैं पादपों के, एक तो क्या बोलते हैं, एक को बोलते हैं हम क्या, परागकण, परागकण या पोलन ग्रेन्स। ये तो क्या होते हैं, मेल, एक तरीके से इनको क्या कह दिया जाता है, मेल सेक्सुअल ऑर्गन इनको आप मान सकते हैं, जिन्हें पोलन ग्रेन कहा जाता है। और इसी प्रकार ओवरी होता है वो फीमेल आप ऑर्गन मान सकते हैं, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। जब पोलन ग्रेन ओवरी के संपर्क में आते हैं उससे क्या निर-, किसका निर्माण होता है, उसके पश्चात जो अंतिम रूप से, अ, जो प्रोडक्ट बनता है वो क्या कहलाता है, फल कहलाता है। तो फलों का जो निर्माण होता है वो दो प्रकार से हो सकता है। एक प्रकार के फल होते हैं वास्तविक फल, और वास्तविक फल केवल और केवल अंडाशय से, अर्थात जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है प्लांट्स में अंडाशय, उससे केवल क्या होते हैं, ये विकसित होते हैं। उसी से आगे चलकर यदि फल बनता है, उस अंडाशय वाले पार्ट से यदि फल बनता है तो उसे क्या कह देते हैं, वास्तविक फल कह देते हैं। जबकि अवास्तविक फल उस प्रकार के फल होते हैं जिनमें फल निर्माण में अंडाशय वाला भाग भाग ना ले, अंडाशय भाग नहीं लेता, अपितु पुष्प या फूल या फ्लावर के जो अन्य फ्लावर में मैंने आपको बताया एक तो क्या होंगे, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होंगे। रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है उसको क्या बोल देते हैं, अंडाशय। उस अंडाशय से यदि फल बनता है तो उसे क्या बोल देते हैं, वास्तविक फल। यदि फ्लावर के अंडाशय और अंडाशय वाला जो भाग है उसके अतिरिक्त फ्लावर के या फूल के अन्य भाग से फल का निर्माण होता है तो उसे क्या बोल दिया जाता है, आभासी फल बोल दिया जाता है। जैसे कि सेब, स्ट्रॉबेरी, अखरोट, ये सभी के सभी क्या हैं, जो ओवरी या अंडाशय वाला जो भाग है किसी फ्लावर का उससे नहीं बनते, अपितु पुष्पासन से बनते हैं। ठीक है, इस कारण इनको क्या कह दिया जाता है, आभासी फल की संज्ञा दी जाती है। तो ये हो गया आभासी फल और दूसरा वास्तविक फल। तीसरे प्रकार के एक और फल पाए जाते हैं जिन्हें अनिषेक फल कहते हैं। अनिषेक फल क्या होते हैं, बिना फर्टिलाइजेशन के बनते हैं। जैसा हमने देखा था फलों का निर्माण जो होता है वो फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया के द्वारा होता है। यदि बिना फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया, बिना निषेचन की प्रक्रिया, अर्थात बिना मेल और फीमेल जो पार्ट हैं उनके यदि बन जाए क्या फल, तो उसे क्या कह दिया जाता है, अनिषेक फलन कह दिया जाता है। और इसका उदाहरण है केला। अनिषेक फलन जो होता है वो पादपों में कुछ विशेष प्रकार के जो वृद्धि हार्मोन है उनमें, उन पर क्या करता है, निर्भर करता है। तो कुछ विशेष प्रकार के वृद्धि हार्मोन देकर पादपों को अनिषेक जनन के लिए क्या किया जा सकता है, प्रेरित किया जा सकता है और अनिषेक प्रकार के फल प्राप्त किए जा सकते हैं। अनिषेक प्रकार के जो फल होते हैं उनकी विशेषता ये होती है कि ये बीजों से रहित होते हैं, किसी प्रकार के बीज इनमें नहीं पाए जाते। ये थे जड़, तना, पत्ती और फल जो कि दैनिक जीवन में हमें देखने को मिलते हैं, हम उपयोग इनका करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के बारे में। जो बाजार में हम फल लेके आते हैं वो ज़्यादातर जो फल होते हैं वो कृत्रिम रूप से पकाए जाते हैं। पेड़, पेड़ पर भी फल पकते हैं और पेड़ से हटने के बाद में अर्थात पेड़ से तोड़कर कृत्रिम रूप से भी उनको पकाया जाता है। लेकिन जब प्राकृतिक रूप से फल पकते हैं तो प्राकृतिक रूप से जो समय लगता है फल पकने में वो क्या लगता है, अधिक लगता है। और प्राकृतिक रूप से फल पकने की जो क्रिया होती है उसमें फलों की जो श्वसन क्रिया है उसमें बढ़ोतरी होती है, वो बढ़ जाती है और बढ़ने के कारण एक विशेष प्रकार की गैस एथिलीन गैस निकलती है और इस एथिलीन गैस के कारण ही फल क्या होते हैं, पकते हैं। ठीक है, लेकिन कुछ ऐसे फल होते हैं जो प्राकृतिक रूप से पेड़ पर पकते ही नहीं है, अपितु पेड़ से टूटने के बाद ही ये पकते हैं, पेड़ पर लगे लगे ये पकते ही नहीं है। इस प्रकार के कुछ फल और अन्य सभी फलों को भी फल परिपक्वन में लगने वाली अधिक अवधि के कारण कृत्रिम रूप से आजकल बाजार में पकाया जाता है और उसके लिए जो रसायन उपयोग में किए जाते हैं वो है calcium carbide, ethephon, acetylene, ethylene, propylene, ether और ग्लाइकोल और इथेनॉल। ये सभी प्रकार के जो रसायन हैं वो कृत्रिम रूप से फलों को पकाने में क्या लिए जाते हैं, काम में लिए जाते हैं, जिससे प्राकृतिक रूप से जो अवधि अधिक लगती है पकों, फलों को पकने में वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है और कम समय में ही फलों को पका लिया जाता है। लेकिन ये स्वास्थ्य के लिए क्या होते हैं, हानिकारक होते हैं, क्योंकि इनको पकाने में विभिन्न प्रकार के रसायनों का प्रयोग किया जाता है जो खाद, उस खाद के माध्यम से हमारे शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। ये था फलों को कृत्रिम रूप से पकाना। अब बात करते हैं हम पादपों से संबंधित दो विशेष प्रकार की प्रक्रियाएं, एक तो प्रकाश संश्लेषण और एक श्वसन। पहले बात करेंगे प्रकाश संश्लेषण के बारे में। तो प्रकाश संश्लेषण पादपों की वह गतिविधि है जिसके माध्यम से पादप अपने भोजन का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। तो सरल शब्दों में पादप जिस क्रियाविधि के द्वारा अपने भोजन का निर्माण करते हैं उसे क्या कह दिया जाता है, प्रकाश संश्लेषण कह दिया जाता है। यदि रासायनिक रूप से इसे हम देखें तो प्रकाश संश्लेषण की गतिविधि में होता क्या है, सरल पदार्थ संयुक्त होकर क्या बना देते हैं, जटिल पदार्थ बना देते हैं। सरल पदार्थ संयुक्त होकर क्या बना देते हैं, जटिल पदार्थ बना देते हैं।
और भी यदि अगर विश्लेषण हम इसका करें और भी अधिक विस्तृत रूप से, रासायनिक रूप से इसे हम देखें, तो सरल पदार्थ जो जुड़ते हैं वो होते हैं कार्बन डाइऑक्साइड और H2O, और जटिल पदार्थ जो बनता है वो बनता है ग्लूकोज, जिसे कहते हैं C six H twelve O six, और साथ में प्रकाश संश्लेषण की जो गतिविधि होती है उससे निकलती है ऑक्सीजन। तो प्रकाश संश्लेषण से दो प्रोडक्ट बनते हैं, एक तो ग्लूकोज और एक ऑक्सीजन, और दो पदार्थ उपयोग में लिए जाते हैं, एक तो कार्बन डाइऑक्साइड और एक H2O। तो हम कह सकते हैं प्रकाश संश्लेषण क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड और जल के अणुओं का संयुक्त होकर क्या बना देना, ग्लूकोज बना देना, और साथ में ऑक्सीजन रिलीज करना ही क्या कहलाता है, प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेसिस कहलाता है। छह अणु CO2 के और छह अणु H2O के इसमें काम में आते हैं। अब प्रश्न उठता है कि ये CO2 और ये H2O या जल पौधे को मिलता कहाँ से है? तो पौधे को ये CO2 तो मिलती है कहाँ से? वातावरण से, और ये जो जल मिलता है ये जड़ों द्वारा अवशोषण होके मिलता है। जड़ों द्वारा पादप क्या करते हैं, अवशोषित करके जल को लेके आते हैं, और ये दोनों ही चीजें वातावरण से कार्बन डाइऑक्साइड जो मिलता है वो पत्ती के द्वारा, ठीक है, लीफ जो पत्ती होती है उसके द्वारा ग्रहण की जाती है ये CO2, और जड़ों से ये ऑक्सीजन भी ग्रहण करके कहां तक लेके जाती, लाई जाती है, पत्ती तक। पादपों की या पेड़ों की जो पत्तियां हैं वहां तक लाई जाती हैं। वहां पर प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा ये पत्ती क्या बना देती है, ग्लूकोज बना देती है, जिसे पादप का भोजन कहते हैं। तो हम कह सकते हैं भोजन का निर्माण जो होता है वो प्रकाश संश्लेषण की गतिविधि के द्वारा पादपों में पत्तियों में होता है। अब ये पत्तियों में ही क्या होता है, पत्तियों में ऐसी क्या विशेषता है कि ये पत्तियों में ही ये गतिविधि होती है? तो पत्तियों में एक विशेष प्रकार की संरचना पाई जाती है जिसे हम क्या कहते हैं, क्लोरोफिल कहते हैं। और ये क्लोरोफिल केवल प्रकाश की उपस्थिति में ही कार्य करता है, प्रकाश की उपस्थिति में ही कार्य करता है। तो हम तो ये कहा जा सकता है प्रकाश संश्लेषण की गतिविधि के लिए एक तो चाहिए हमें CO2, एक चाहिए हमें जल। CO2 मिलती है वातावरण से, जल मिलता है भूमि से अवशोषण के द्वारा, जड़ों द्वारा अवशोषण, प्रकाश मिलता है सूर्य से, क्लोरोफिल मिलता है पत्तियों से, और मिल बन जाता है फिर ग्लूकोज और ऑक्सीजन, साथ में जल भी कुछ मात्रा में बनता है। तो आवश्यक शर्तें क्या क्या हो गई? पहला तो CO2 चाहिएगा, कार्बन डाइऑक्साइड चाहिएगा। कार्बन डाइऑक्साइड वातावरण से लिया जाता है। कैसे लिया जाता है? पत्तियों में एक स्ट्रक्चर होती है जिन्हें रंध्र बोला जाता है। उन रंध्र और वात रंध्रों के माध्यम से विसरण के द्वारा, विसरण वो गतिविधि होती है जिसमें कोई भी पदार्थ अपनी अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर जाता है। वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता अधिक और पत्तियों के अंदर कम होती है, इसलिए वातावरण से CO2 कहाँ गई, पत्ती में प्रवेश कर गई। तो वायुमंडल से तो मिल गई CO2, जल मिल गया हमें जड़ों से अवशोषित होकर, और जलों तो CO2 तो मिली एक विशेष प्रक्रिया किससे, विसरण के द्वारा, ठीक है। जबकि जल मिलता है किससे? भूमि से। और प्रक्रिया कौन सी? परासरण। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है, जल तो परासरण की गतिविधि द्वारा पौधे में आता है, जबकि CO2 आती है विसरण की गतिविधि के द्वारा। दोनों में अंतर क्या होता है? दोनों में ही अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर कोई भी पदार्थ गमन करता है, लेकिन अंतर क्या होता है? विसरण में किसी भी प्रकार की झिल्ली बीच में नहीं होती और यहाँ एक झिल्ली बीच में होती है, और वो झिल्ली कौन सी होती है? जो हम देखते हैं मूल के द्वारा अवशोषित होता है। तो मूल की जो झिल्ली होती है, जड़ की जो झिल्ली होती है, वो बीच में आ जाती है। इसके कारण यहाँ इसको क्या कह दिया? परासरण कह दिया। तीसरा चाहिए सूर्य का प्रकाश, हमें सूर्य से मिल जाता है। चौथा क्लोरोफिल जो कि पत्ती में स्थित होता है। सारी चीजें मिलकर क्या कर देती हैं? प्रकाश संश्लेषण कर देती हैं। अब सूर्य का जो प्रकाश पत्तियों द्वारा प्रकाश संश्लेषण के लिए, आप देखिए सूर्य का प्रकाश आया, ठीक है, सूर्य का जो प्रकाश आया उसमें से केवल 10% का उपयोग तो किसमें होता है? प्रकाश संश्लेषण। बाकी के 90% प्रकाश का उपयोग पेड़ पौधे अपने अन्य कार्यों में करते हैं। क्लोरोफिल द्वारा केवल जो 100% प्रकाश आया है उस 100% प्रकाश में से केवल 10% ही क्या होगा? क्लोरोफिल द्वारा अवशोषित होता है, बाकी का 90% नहीं होता। अब जैसा मैंने आपको बताया क्लोरोफिल क्या होता है? पत्तियों में पाया जाता है मुख्य रूप से, और साथ ही साथ शैवाल और साइनोबैक्टीरिया में भी ये क्लोरोफिल उपस्थित होता है। अब जहां क्लोरोफिल उपस्थित होगा वहीं क्या होगा? प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेसिस होगा। तो फोटोसिंथेसिस मुख्यतः किसमें होगा? पत्तियों में, क्योंकि पत्तियों में ही क्लोरोफिल पाया जाता है। लेकिन पौधे या पादप के कुछ अन्य जो भाग होते हैं, वायुवीय भाग और हरे भाग, उनमें भी क्या होता है? क्लोरोफिल होता है, तो वहां भी प्रकाश संश्लेषण हो सकता है। तो कुछ पादपों की कुछ जड़ें और कुछ तने जो होते हैं वो हरे रंग के होते हैं और वायवीय होते हैं, अर्थात धरती की सतह से ऊपर होते हैं, वहां भी प्रकाश संश्लेषण होता है। तो आपको ध्यान रखना है, प्रकाश संश्लेषण केवल और केवल पत्तियों में नहीं होता, पौधे के सभी हरे भागों में होता है। जो पृथ्वी की सतह से ऊपर हो उनमें क्या हो सकता है? प्रकाश संश्लेषण हो सक-, हो सकता है। अब प्रकाश संश्लेषण की एक आवश्यकता थी क्या? कार्बन डाइऑक्साइड। अब कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता जितनी अधिक होगी उतना ही अधिक मात्रा में प्रकाश संश्लेषण होता है। जितना अधिक CO2 की सांद्रता उतना अधिक प्रकाश संश्लेषण, इसका मतलब उतना ही अधिक कार्बोहाइड्रेट या हम कह सकते हैं भोज्य पदार्थ पादपों में बनता है। तो अधिक मात्रा में CO2, अधिक मात्रा में कार्बोहाइड्रेट बनेगा। अधिक मात्रा में CO2 यदि कृत्रिम रूप से उपलब्ध करा दी जाए तो उसे ग्रीन हाउस फसल कह दिया जाता है। अर्थात ज्यादा मात्रा में CO2 आर्टिफिशियल रूप से देकर जब फसल तैयार की जाती है तो उसे ग्रीन हाउस फसल कह दिया जाता है। और ये जो ग्रीन हाउस फसल होती है इसमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा ज्यादा होगी क्योंकि ज्यादा प्रकाश संश्लेषण होगा, ठीक है। तो प्रोडक्टिविटी जो है वो फसल की क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। इस प्रकार की फसलों को जैसा मैंने आपको बता दिया क्या कह देते हैं, ग्रीन हाउस फसल के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट है श्वसन या रेस्पिरेशन।
एक, एक पार्ट हमने देख लिया, क्या? कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट का जो निर्माण था जिसे प्रकाश संश्लेषण के रूप में हमने जाना था, जिसमें ग्लूकोज बनता है। तो हमने देखा था यहाँ पे क्या होता है, CO2 और H2O, H2O मिलकर क्या बना रहे थे, C six H twelve O six, जिसे हमने क्या कहा था, ग्लूकोज या पादपों का भोजन, और साथ में क्या निकल रही थी, ऑक्सीजन। अब पूरी जो प्रकाश संश्लेषण की गतिविधि होती है उसमें दो पार्ट हैं, एक तो होता है अपचयन और एक होता है ऑक्सीडेशन। तो अपचयन तो होता है किसका, कार्बन डाइऑक्साइड का। तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो तो रिडक्शन, उसका रिडक्शन होकर, अपचयन होकर क्या बनता है, उसका रिडक्शन होकर तो बनता है ग्लूकोज। और H2O का प्रकाशिक ऑक्सीकरण, प्रकाश की उपस्थिति में होता है तो प्रकाशिक ऑक्सीकरण या फोटो ऑक्सीडेशन होकर क्या बनता है, O2। तो आपको ध्यान रखना है प्रकाश संश्लेषण में जो ग्लूकोज हमें मिल रहा है वो तो किससे मिल रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड के अपचयन से, और जो ऑक्सीजन हमें मिल रही है वो H2O से मिल रही है, ना कि CO2 से। और इस H2O के फोटो ऑक्सीडेशन या प्रकाश ऑक्सीकरण, प्रकाशिक ऑक्सीकरण से ये हमें मिलती है। दूसरी गतिविधि को देखते हैं, पादपों में श्वसन के बारे में हम बात करते हैं, रेस्पिरेशन। जैसा मानव में, मनुष्यों में, जीव जंतुओं में रेस्पिरेशन या श्वसन होता है, उसी प्रकार जो पादप होते हैं उसके भी प्रत्येक भाग में रेस्पिरेशन होता है। तो पहला अंतर तो ये प्रकाश संश्लेषण जो हमने देखा था, प्रकाश संश्लेषण पादप के केवल उन भागों में होता है जहां क्लोरोफिल उपस्थित होता है, वो हरे रंग के होते हैं, वहीं क्लोरोफिल होगा और वहीं पे प्रकाश संश्लेषण होता है। जबकि जो श्वसन होता है वो पादप के प्रत्येक अंग में होता है, प्रत्येक भाग में होता है, चाहे जड़ हो, चाहे तना हो, चाहे पत्ती हो, चाहे बीज हो, सभी के सभी में क्या होता है, ये श्वसन या रेस्पिरेशन की प्रक्रिया होती है। और इसे हम प्रकाश संश्लेषण से विपरीत प्रकार की क्रिया मान सकते हैं। जिस प्रकार हमने देखा था प्रकाश संश्लेषण में सरल पदार्थ, सरल प्रकार के जो पदार्थ हैं वो मिलकर क्या बना रहे थे, जटिल प्रकार के पदार्थ बना रहे थे। लेकिन यहां इस श्वसन की गतिविधि जो है उसमें जटिल जो पदार्थ हैं, जटिल कार्बनिक पदार्थ जो हैं वो सरल कार्बनिक पदार्थों में टूटते हैं। और अधिक यदि विस्तृत रूप से इसे देखा जाए तो जो ग्लूकोज होता है, पादपों की सेल में जो ग्लूकोज होता है, ये ग्लूकोज का क्या होता है, श्वसन के द्वारा ऑक्सीकरण होता है और इस ऑक्सीकरण से सरल पदार्थ कार्बन डाइऑक्साइड और H2O बनते हैं। ये पूरी प्रक्रिया ही क्या कहलाती है, श्वसन कहलाती है। किसमें, पादपों में। अब ये जो पूरा श्वसन की प्रक्रिया होती है इसमें ऊर्जा निकलती है और वो ऊर्जा किस रूप में निकलती है, एटीपी के रूप में निकलती है। किसके रूप में निकलती है, एटीपी के रूप में निकलती है। और श्वसन की जो पूरी प्रक्रिया है उसमें क्या होता है, ऊर्जा का उपयोग भी होता है और विमुक्ति भी होता है। जैसे मैंने आपको बताया कि श्वसन की प्रक्रिया से ऊर्जा निकलती है, उसी के साथ कई चरण जो होते हैं श्वसन के, उसमें ऊर्जा का उपयोग भी होता है। तो सबसे पहली तो श्वसन क्या है, एक चरणबद्ध प्रक्रिया है और इस चरणबद्ध प्रक्रिया में ऊर्जा का क्या होता है, उपयोग भी होता है। कई बार ऊर्जा उपयोग में ली जाती है और कई बार ऊर्जा क्या होती है, रिलीज होती है या इसका क्या होती है, प्राप्ति भी होती है। और चाहे उपयोग हो चाहे प्राप्ति हो, दोनों किस रूप में होती है, एटीपी के रूप में होती है। और ये उपयोग और ऊर्जा की विमुक्ति दोनों ही चरणबद्ध तरीके से होती है। तो ऊर्जा एक साथ ना मिलकर श्वसन से कैसे मिलती है, चरणबद्ध रूप में अपेक्षाकृत धीरे धीरे क्या होती है, मिलती है, और जिससे ऊर्जा की उष्मा के रूप में हानि नहीं होती, अपितु इस ऊर्जा का उपयोग पादप अपने दैनिक कार्यों में करते हैं। दैनिक कार्यों में पादप इस ऊर्जा का क्या करते हैं, उपयोग करते हैं। रासायनिक अभिक्रिया जैसे मैंने आपको बताया इस प्रकार की होती है। ग्लूकोज, ग्लूकोज से छह अणु ऑक्सीजन के मिलते हैं, छह अणु कार्बन डाइऑक्साइड के मिलते हैं, छह अणु पानी के बनते हैं, जल के बनते हैं, और अड़तीस एटीपी ऊर्जा यहाँ निकलती है। ये थी श्वसन की एक गतिविधि। बात करें श्वसन की दर के बारे में, तो यदि हम पादप और जंतुओं में तुलना करें तो एनिमल्स या जंतुओं में श्वसन की जो दर होती है वो पादपों पादपों की अपेक्षा क्या होती है, अधिक होती है। ज्यादा मात्रा में सांस लेते हैं कौन, जानवर। किसकी अपेक्षा, पौधों की अपेक्षा। साथ ही साथ हम देखते हैं दिन का जो समय होता है, दिन के समय हम देखते हैं कि सूर्य का प्रकाश उपलब्ध रहता है, तो दिन के समय पादप में प्रकाश संश्लेषण भी होगा, प्रकाश संश्लेषण भी होगा और साथ में श्वसन तो होता ही होता है। लेकिन यदि रात के समय हम बात करें तो रात के समय पादपों में प्रकाश संश्लेषण नहीं होता, केवल क्या होता है, श्वसन होता है। अब श्वसन में हम देखते हैं कि श्वसन में CO2 क्या होती है, रिलीज होती है। श्वसन में CO2 release होती है और प्रकाश संश्लेषण में CO2 का क्या होता है, उपयोग। तो दिन के समय तो श्वसन के द्वारा निकली हुई CO2 की कुछ मात्रा किसमें प्रयोग में ले ली जाती है, श्वसन में, प्रकाश संश्लेषण के उपयोग में ले ली जाती है। अर्थात प्रकाश संश्लेषण और श्वसन दोनों प्रक्रिया साथ साथ होने के कारण दिन के समय जो CO2 की मात्रा निकलती है पेड़ों से वो अपेक्षाकृत कम होती है, जबकि रात के समय कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा जो श्वसन के माध्यम से पेड़ों से निकलती है उसकी मात्रा अधिक होती है। इसीलिए कहा जाता है कि रात के समय पेड़ों के नीचे नहीं सोया जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि CO2 की मात्रा जो होती है वो अधिक होती है। बोलते हैं कि भूत आ जाते हैं, भूत नहीं, CO2 की मात्रा अधिक रिलीज होती है, इसलिए रात के समय पेड़ों के नीचे हमें नहीं सोना चाहिए। ये बात करी श्वसन की दर की, हमने कंपेयर किया जंतु और पादपों में। इसी प्रकार पौधे के जो अलग-अलग भाग हैं उनमें भी श्वसन की जो दर होती है वो अलग-अलग होती है। पौधे के जो विकासशील भाग हैं जो कि अभिवृद्धि कर रहे हैं, जिन्हें विभजोत्तक बोला जाता है, उन विभजोत्तक भागों में श्वसन की दर अधिक होती है, जबकि जो पुराने ऊतक हैं, पुराने जो पार्ट हैं पेड़ के, जो परिपक्व भाग हैं, उनमें श्वसन की दर कम होती है। इसी प्रकार जो पादपों के अंकुरित बीज होते हैं, जो जर्मिनेटेड जो हो रहे होते हैं, उनमें श्वसन की दर अपेक्षाकृत क्या होती है, अधिक होती है। तो ये थी दर का अंतर, अलग-अलग प्रकार से किस प्रकार से अलग-अलग भागों में श्वसन की दर होती है उसको हमने देखा। अब हम बात करते हैं वनस्पति शास्त्र या बोटनी से संबंधित कुछ विशेष प्रकार की शाखाएं जो दैनिक जीवन में हमें सुनने को मिलती हैं, जिनमें से एक है एपीकल्चर जिसे मधुमक्खी पालन कहा जाता है, सेरिकल्चर जिसे रेशम कीट का पालन कहा जाता है। माइकोलॉजी कवकों के अध्ययन को कहा जाता है। फाइकोलॉजी शैवालों का जो अध्ययन है उसे क्या कहा जाता है, फाइकोलॉजी। इसी प्रकार एंथोलॉजी फूलों का जो अध्ययन है, फ्लावर्स का जो अध्ययन है उसे क्या कह दिया जाता है, एंथोलॉजी। नेक्स्ट है पोमोलॉजी, जिसके अंतर्गत हम फलों का अध्ययन करते हैं। एंटोमोलॉजी, जिसके अंतर्गत कीटों का अध्ययन किया जाता है, कीट पतंगों का अध्ययन किया जाता है। डेंड्रोलॉजी, वृक्ष और झाड़ियों के अध्ययन को डेंड्रोलॉजी कहते हैं। और उसके बाद है सेल्विकल्चर, जो वुडी प्लांट्स होते हैं, काष्ठीय पेड़ होते हैं, उनके अध्ययन को क्या कहा जाता है, सिल्वीकल्चर। ये थी बोटनी से संबंधित कुछ शाखाएं। और साथ ही साथ हमने देखा कि किस प्रकार से जड़, तना, पत्तियां और उसके रूपांतरण हमें दैनिक जीवन में देखने को मिलते हैं। फल जो हम खाते हैं उनमें से कुछ आभासी होते हैं, कुछ वास्तविक फल होते हैं, उनका कॉन्सेप्ट क्या है, किस प्रकार से फलों को कृत्रिम रूप से पकाया जाता है, प्राकृतिक रूप से कैसे फल पकते हैं, कितना समय उनमें लगता है, इन सभी बिंदुओं को हमने देखा। और प्रकाश संश्लेषण, श्वसन के बारे में भी हमने बात की। इन्हीं चर्चाओं के साथ में आज की जो हमारी क्लास है वो समाप्त होती है। मिलते हैं अगली क्लास में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।